हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना YouTube चैनल Ab Padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर टेन, जो कि प्लेटफॉर्म वॉल्यूम टू बुक का चलाया जा रहा है। एक से नौ तक ऑलरेडी अपलोडेड है। आप लोग अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहता हूं कि ऑलरेडी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी ये सारे सब्जेक्ट का चैप्टर वाइज वीडियो अपलोडेड है। मतलब कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जितने भी पूछे गए हैं वो सबको एक वीडियो में करके आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया गया है। अगर अभी तक आप नहीं देखें तो उसे जाके देख सकते हैं, उससे आपको एग्जाम में काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा कह रहा है आमरी संस्कृति कहाँ पनपी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सिंध में पनपी है। देखिए आमरी संस्कृति है क्या? आमरी भारतीय महा उपमहाद्वीप का प्रथम एक ऐसा स्थान है जहां गांव और शहर दोनों तरफ की विशेषता सर्वप्रथम देखी गई थी। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आमरी से एक चीज याद रखिएगा कि आमरी का जो खोज किया था वो एन जी मजूमदार के द्वारा किया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बोधगया। बोधगया जो है वो निरंजना नदी पर स्थित है। और निरंजना नदी से एक चीज याद रखिएगा कि निरंजना नदी पर ही महात्मा, निरंजना नदी के किनारे ही पीपल ब्रिज के नीचे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। क्लियर है? और महात्मा बुद्ध से एक चीज और याद रखिएगा कि महात्मा बुद्ध की मृत्यु जो हुई थी वो कुशीनगर में हुआ था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कनिष्क के दरबार से संबंध नहीं था? तो अश्वघोष का था, चरक का भी था, नागार्जुन का भी था, पतंजलि का नहीं था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। पतंजलि से याद रखिएगा, पतंजलि जो था वो पुष्यमित्र शुंग के दरबार से संबंधित था। ठीक है, पतंजलि से एक चीज और याद रखिएगा कि पतंजलि ने ही योग सूत्र और पाणिनि की रचना किसके द्वारा किया गया है? पतंजलि के द्वारा ही किया गया है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four कह रहा है कि किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक देश में राज किया है? देखिए ये दिल्ली सल्तनत की बात कर रहा है। दिल्ली सल्तनत में आप लोगों को भी पता होगा कि पांच वंश आया था। पहला आया था गुलाम, दूसरा खिलजी, तीसरा तुगलक, चौथा सैयद और पांचवा लोधी वंश। तो देखिए अगर हम गुलाम वंश की बात करते हैं तो ये बारह सौ छह से लेकर बारह सौ नब्बे तक रहा था। अगर हम खिलजी वंश की बात करते हैं तो बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक। अगर हम फिर तुगलक वंश की बात करते हैं तो तेरह सौ बीस से लेकर चौदह सौ चौदह तक। और फिर उसके बाद जो आया सैयद वंश वो था चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यावन तक। और लास्ट सबसे लास्ट में आया लोधी वंश जो था चौदह सौ इक्यावन से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक। तो सबसे ज़्यादा जो शासनकाल हुआ वो हुआ तुगलक वंश का, मतलब तेरह सौ बीस से लेकर चौदह सौ चौदह तक। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तुगलक वंश। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number five. Question number five कह रहा है कि इनमें से किसने कृष्ण नदी की सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नगर की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज्य पर शासन करने का दायित्व लिया, जिसके बारे में माना जाता है कि कृष्णा नदी से दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता की है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हरिहर प्रथम। हरिहर प्रथम के नाम से आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि हरिहर प्रथम ने ही किसकी, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था। ठीक है, विजयनगर साम्राज्य का संस्थापक ही कौन था? यही हरिहर प्रथम था। और हरिहर प्रथम ने ही कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों के मध्य में रायचूर के किले पर अधिकार कर लिया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number six. Question number six कह रहा है कि अकबर के सैन्य अभियानों के कालानुक्रम सजाने के लिए बोल रहा है। तो अकबर का सैन्य अभियानों का जो कालानुक्रम है वो देखिए, सबसे पहले उन्होंने किसका, गुजरात विजय की अगर हम बात करते हैं तो गुजरात विजय कब हुआ था? गुजरात विजय हुआ है पंद्रह सौ बहत्तर में। और सबसे पहला क्या था? सबसे पहले उसने मालवा का विजय किया था कब? पंद्रह सौ इकसठ में। ठीक है, अगर हम कश्मीर विजय की बात करते हैं तो कश्मीर विजय उसने किया था पंद्रह सौ छियासी में। हल्दी घाटी का युद्ध की अगर बात करते हैं तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में। सिंध विजय की अगर हम बात करते हैं तो सिंध विजय था कब? पंद्रह सौ इक्यानवे में। ठीक है, और इसी तरह से अगर हम बात अकबर का अंतिम विजय अभियान का करते हैं जो कौन था? असीरगढ़ विजय था, वो कब हुआ था? सोलह सौ एक ईस्वी में हुआ था। तो अब इसको आप आराम से अरेंज कर लीजिएगा। अरेंज करने के बाद जो आंसर आएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है कि चांदी का सिक्का यानी रुपया सर्वप्रथम किसने चलाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शेरशाह सूरी के द्वारा चलाया गया था। याद रखिएगा जो चांदी का यह सिक्का था वो एक सौ अठहत्तर ग्रेन मतलब लगभग लगभग 11.6 ग्राम के बराबर होता था। शेरशाह से एक चीज याद रखिएगा कि शेरशाह ने तांबा का भी सिक्का चलाया था जिसको क्या कहा जाता था? दाम कहा जाता था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है कि पलासी की लड़ाई किस नदी के तट पर हुई थी? तो पलासी की लड़ाई भागीरथी की नदी के तट पर हुआ था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और हुआ कब था पलासी की लड़ाई? तेईस जून सत्रह सौ संतावन ईस्वी को। अब पलासी की लड़ाई हुई थी किसके किसके बीच? जो बंगाल के नवाब था उस समय सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच। एक क्वेश्चन जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है वो ये है कि जब अंग्रेजों के तरफ से उसको कौन ये किया था, तो अंग्रेजों के तरफ से जो उस समय जो सेनापति था, मतलब वो किसके नेतृत्व, जो अंग्रेजों का नेतृत्व किया था वो कौन था? रॉबर्ट क्लाइव था। ठीक है, और फिर ये सिराजुद्दौला इसमें हार गया था। क्यों हार गया था? क्योंकि उसका जो सेनापति था मीर जाफर, वो अंग्रेजों का साथ दे दिया गया, दे दिया था। और इसीलिए मीर जाफर को क्या कहा जाता है? क्लाइव का लोमड़ी भी कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? तो देव समाज का संस्थापक कौन था? शिव नारायण अग्निहोत्री।
तो सही आंसर कौन हो जाएगा? Option number C, Shiv Narayan Agnihotri जो था वो देव समाज का संस्थापक था। और इसकी स्थापना कब हुई थी? याद रखिएगा अठारह सौ सतासी ईस्वी में देव समाज की स्थापना हुई थी। क्लियर है? और इस देश देव समाज की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? इसका मुख्य उद्देश्य था कि कुरीति मुक्त समाज का निर्माण किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि गांधी इरविन समझौते में गांधी जी की सरकार ने, गांधी जी ने सरकार की कुछ शर्तों को स्वीकार कर लिया था। उन शर्तों में से निम्नलिखित में से कौन सा नहीं था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया जाएगा, ये था। कांग्रेस ब्रिटिश सामान का बहिष्कार नहीं करेगा, ये नहीं था। ठीक है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा यही ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, गांधी इरविन समझौते की बात करते हैं तो गांधी इरविन समझौता उस समय भारत के तत्कालीन वायसराय था लॉर्ड इरविन और महात्मा गांधी के बीच यह समझौता हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इकतीस में, और इसी को गांधी इरविन समझौता बोला गया है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि आधुनिक भारत में स्थानीय सरकार का पथ प्रदर्शक समानता किसे माना जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Lord Ripon को माना जाता है। लॉर्ड रिपन की बात करें तो लॉर्ड रिपन का जो टेन्योर था वो था अठारह सौ अस्सी से लेके अठारह सौ चौरासी तक। ठीक है, लॉर्ड रिपन से एक चीज और याद रखिएगा कि लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बेरासी ईस्वी में विकेंद्रीकरण का भी शुरुआत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि मोहम्मद गोरी की भारत विजय तथा नव स्थापित तुर्की सल्तनत के इतिहास का प्रत्यक्ष विवरण किस ग्रंथ से मिलता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तबकात नासरी से मिलता है। ठीक है, तबकात नासरी की बात करते हैं तो इस पुस्तक के लेखक कौन थे? मिन्हाज उस सिराज। ठीक है, मिन्हाज उस सिराज थे, सिराज जो थे वो इस पुस्तक के लेखक थे। क्लियर है? अब मोहम्मद गोरी से एक चीज और याद रखिएगा कि इसने भारत पर सर्वप्रथम कब आक्रमण किया था? ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वंश के राजा अपनी मातृ नामों से लक्षित होते थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा सातवाहन वंश, यानी ऑप्शन नंबर डी। सातवाहन वंश के जो शासकों थे वो क्या थे? मातृ प्रधान थे। ठीक है, मातृ प्रधान थे, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है कि सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए और सूचियों के लिए दिए गए कूट का प्रयोग सही कीजिए। तो शैलकृत रथ कहाँ? महाबलीपुरम, तो ये सेकंड से जाके मिलेगा। कैलाश मंदिर की बात करते हैं तो एलोरा, तो ये एक से मिलेगा। बृहदेश्वर मंदिर की अगर हम बात करते हैं तो ये कहाँ मिलेगा? तंजावुर। और पार्वती मंदिर की बात करते हैं तो ये कहाँ? नचाना कुठार। ठीक है, अगला क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो हमारा अगला क्वेश्चन है question number fifteen. Question number fifteen कह रहा है कि समतल दर्पण द्वारा बनी प्रतिबिंब, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आभासी। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? समतल दर्पण से याद रखिएगा कि समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो क्या होता है? सीधा बनता है और वस्तु के बराबर बनेगा।
ठीक है, समतल दर्पण से एक क्वेश्चन जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि अगर किसी व्यक्ति को समतल दर्पण में अपना पूरा प्रतिबिंब देखना होगा तो वो क्या कितना बड़ा होना चाहिए, तो वो व्यक्ति के लंबाई के आधा होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि विद्युत बल्ब में निम्न दाब पर नाइट्रोजन या आर्गन गैस की कुछ मात्रा इसलिए भरी जाती है जिससे, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तंतु का बाष्पन न हो पाए। ठीक है, विद्युत बल्ब से एक चीज याद रखिएगा, विद्युत बल्ब में का जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना हुआ होता है, क्योंकि टंगस्टन का जो वैद्युत प्रतिरोधक क्षमता होता है वो अधिक होता है। विद्युत बल्ब से एक और चीज याद रखिएगा कि इसके जो आविष्कारक थे वो थे थॉमस अल्वा एडिसन। ठीक है, थॉमस अल्वा एडिसन थे। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि किसी पिंड के वेग समय का ग्राफ सरल रेखा में आता है तथा मूल बिंदु से गुजरते हुए एक्स अक्ष को छूता है, पिंड गतिशील है। तो पिंड क्या है, समान त्वरण से गतिशील होगी, मतलब उसका जो एक्सेलरेशन होगा वो यूनिफॉर्म होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ये हमेशा याद रखिएगा कि वेग मतलब वेलोसिटी और ग्राफ, वेग और समय का जो ग्राफ होगा इससे हमेशा क्या मिलता है, त्वरण ही प्राप्त होता है, मतलब एक्सेलरेशन ही आपको मिलेगा। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि 15 ओम, 20 ओम तथा 30 ओम के प्रतिरोध समांतर बद्ध हैं तो परिमाणित समतुल्य प्रतिरोध की गणना करें। देखिए आप लोग दो चीज पढ़े होंगे कि एक कनेक्शन सीरीज होता है, एक पैरेलल होता है। मतलब तो जब अगर हम पैरेलल समानांतर की बात करते हैं तो क्या होता है, one upon R is equal to one plus R one plus one plus one by R two plus one by R three and so on, जितना भी दिया हुआ रहेगा। तो यहाँ तीन दिया हुआ है इसलिए हम लोगों ने तीन लिया है। तो आप इसको कर दीजिए वन प्लस पंद्रह plus one by twenty plus one by thirty, इन तीनों को सॉल्व कीजिएगा तो आ जाएगा नाइन बाई सिक्सटी, और नाइन बाई सिक्सटी इसका सही आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के केबिन के अंदर का दबाव क्या होता है। तो ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के केबिन का अंदर का दबाव जो होगा वो बाहर की तुलना में अधिक होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, और ये अधिक क्यों रखा जाता है, ताकि जो उसमें यात्री हो उनको असुविधा ना हो। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि बाईफोकल लेंस का आविष्कार किसने किया था। तो बाईफोकल लेंस का आविष्कारक कौन थे, बेंजामिन फ्रैंकलिन, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बाईफोकल लेंस होता क्या है, मतलब एक ऐसा लेंस जिसमें अवतल और उत्तल लेंस दोनों लगाए हुए होते हैं। एक चीज याद रखिएगा कि इस लेंस जो बाईफोकल लेंस होता है इसमें ऊपर अवतल लेंस होगा और नीचे उत्तल लेंस होगा। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि एंटीजन है, तो एंटीजन क्या है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक है एंटीजन। ठीक है, एंटीजन से याद रखिएगा एंटीजन बाहरी तत्व होता है जो प्रतिरक्षा तंत्र को एंटीबॉडी बनाने के लिए प्रेरित करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है कि मृदा कण की सतह पर मजबूती से चिपकी पतली जल परत क्या कहलाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केशिका जल यानी कैपिलरी वाटर कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है कि नाइट्रोजन फिक्सिंग जीवाणु सामान्यतः पाए जाते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा लेगुमिनस प्लांट में, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, लेगुमिनस प्लांट में ये सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। पौधा जो होता है वो नाइट्रेट यानी एन ओ थ्री और नाइट्राइट यानी एन ओ टू जो होता है उसके रूप में नाइट्रोजन को ग्रहण करते हैं। ये याद रखिएगा कि किस फॉर्म में लेते हैं, तो नाइट्रेट तथा नाइट्राइट के फॉर्म में वो नाइट्रोजन लेते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number twenty four. Question number twenty four कह रहा है कि रतौंधी निम्नलिखित के कारण होती है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number B, vitamin A की कमी से होती है। और रतौंधी होता क्या है? ये एक रोग है जिसमें रोगी को रात के वक्त नजदीक की चीजें नहीं दिखाई देती हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है कि समान व्यक्ति में सौ मिलीलीटर रक्त में कोलेस्ट्रॉल स्तर किसके बीच रहता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा एक सौ पचास से दो सौ पचास मिलीग्राम, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्लियर है। कोलेस्ट्रॉल से याद रखिएगा, कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है एलडीएल और एक होता है एचडीएल। एलडीएल का मतलब लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन और एचडीएल का मतलब high density lipoprotein. Next question हमारा question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एनिलीडा और मोलस्का के बीच की कड़ी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नियोपाइलाइना। ठीक है, अगर हम बात ऑक्टियोटोरिक्स की कहते हैं तो ये किसके बीच की कड़ी है? पक्षियों और सरीसृप के बीच की कड़ी को कहला कहा जाता है। और पेरीपेटस की अगर हम बात करते हैं तो ये ऑर्थोपोडा और एनिलीडा के बीच की कड़ी कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, गुणसूत्रों में होते हैं, मतलब ये क्रोमोजोम की बात कर रहा है, तो गुणसूत्रों में क्या होता है? डीएनए और प्रोटीन होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। आखिर गुणसूत्र का मतलब होता क्या है? जैसे कि जैसे कि सभी जीव प्राणियों या फिर वनस्पतियों की कोशिकाओं में पाए जाने वाले तंतुमय संरचना को ही क्या कहते हैं? गुणसूत्र या क्रोमोजोम कहते हैं। और गुणसूत्र से एक चीज याद रखिएगा कि गुणसूत्र का नामकरण किसने किया था? तो गुणसूत्र का नामकरण किया था बाल्डेयर ने। किसने? बाल्डेयर ने। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश सुग्राही कारक के रूप में निम्न में से कौन काम करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा क्लोरोफिल यानी पर्णहरित, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लोरोफिल से एक चीज याद रखिएगा कि क्लोरोफिल के केंद्र में क्या पाया जाता है? मैग्नीशियम पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty nine. Question number twenty nine कह रहा है कि दो बिलियनों को कब आइसोटोनिक कहा जाता है? तो दो बिलियन को जब आइसोटोनिक कहा जाएगा जब उनका जो परासरण दाब होगा वो समान होगा, यानी जब उसका ऑस्मोटिक प्रेशर जो होगा वो इक्वल होगा तब। तो यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए जब भी कोई दो बिलियन की सांद्रता का मान अगर समान होता है तो दोनों बिलियन के परासरण दाब का मान भी बराबर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि पौधे की वृद्धि के लिए सबसे महत्वपूर्ण यौगिक निम्नलिखित में से बने हुए होते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा नाइट्रोजन, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है कि रेफ्रिजरेटर में परिशीलक का काम कौन करने वाला द्रव, प्रशीतक का काम करने वाला द्रव जो होता है वो होता है अमोनिया। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए रेफ्रिजरेटर में एक चीज़ बताइए कि रेफ्रिजरेटर में हम जब कोई खाना रख देते हैं या कुछ फूड प्रोडक्ट्स रख देते हैं तो वो ख़राब नहीं होता है। इसका रीज़न क्या है? एक्चुअली होता क्या है कि रेफ्रिजरेटर के अंदर का जो ताप होता है वो बहुत कम होता है। ठीक है, जिसके कारण पदार्थों में किण्वन की जो क्रिया होती है वो संभव नहीं हो पाता है और इसी के कारण खाद्य पदार्थ जो होता है वो सुरक्षित होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि जल के प्राप्त गुणधर्म में सही नहीं है, तो यह चुंबक द्वारा आकर्षित होता है, यह भी सही नहीं है। यह विद्युत का अच्छा चालक होता है, यह विद्युत का अच्छा चालक होता है, तो यह भी सही नहीं है, क्योंकि शुद्ध जल जो होता है वो विद्युत का क्या होता है, कुचालक होता है। इसमें ऑक्सीजन परमाणु के विपरीत दिशा में हाइड्रोजन के साथ ध्रुवीय सहसंयोजक आबंध है, जिसकी वजह से अनुरैखिक है, यह भी गलत है। क्यों? क्योंकि जल के डाई इलेक्ट्रॉनिक नियतांक के अधिक होने के कारण यह ध्रुवीय पदार्थों का अच्छा विलायक होता है जल। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक, दो और तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि एक श्वेत रासायनिक यौगिक इसको पदार्थ यानी पानी की पर्याप्त मात्रा मिलाने पर सख्त हो जाता है, यह सेल चिकित्सा तथा टूटी हड्डियों को जोड़ने में उपयोगी होता है। तो यह क्या है पदार्थ? प्लास्टर ऑफ पेरिस है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम सल्फेट। ठीक है, और इसका सूत्र क्या होता है? C A S O four into में हाफ एच टू ओ। ठीक है, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात कर रहे हैं हम लोग। ठीक है, देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस होता बनता कैसे? एक्चुअली आप लोग एक नाम सुने होंगे जिप्सम। ठीक है, जिप्सम को जब हम लोग एक हज़ार से लेके उन्नीस सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो उसका जो जलांश का तीन चौथाई भाग होता है वो निकल जाता है और शेष पदार्थ जो बचता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि प्रति अम्ल के रूप में प्रयोग किया जाने वाला क्षारक कौन सा होता है? तो प्रति अम्ल के रूप में प्रयोग किया जाने वाला जो क्षारक होता है वो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होगा, यानी option number C magnesium hydroxide यानी एम जी ओ एच का होल टू। ठीक है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से एक चीज याद रखिएगा कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को और क्या बोला जाता है? Milk of magnesia.
ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोला जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि ग्रह अपनी विभिन्न धुरियां पर गतिशील रहती हैं। ठीक है, किसके कारण? गुरुत्वाकर्षण के अभिकेंद्रीय बल के द्वारा रहता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए अभिकेंद्रीय बल होता क्या है, जब कोई वस्तु वृत्ताकार मार्ग पर अगर चलती है तो उस पर एक बल वृत्त के केंद्र की ओर कार्य करता है और इसी बल को हम लोग क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय बल कहते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि सूर्य और धरती के बीच की अनुमानित दूरी कितनी है। तो सूर्य और धरती के बीच की अनुमानित दूरी है fourteen point nine six into ten to the power seven kilometre, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इससे कुछ क्वेश्चन हैं जो याद रखना है आपको। एक तो क्वेश्चन याद रखिएगा कि पृथ्वी और सूर्य के बीच न्यूनतम दूरी कब होता है, तीन जनवरी को, और मैक्सिमम दूरी यानी अधिकतम दूरी कब होगा, चार जुलाई को। और ये जो न्यूनतम दूरी वाला जो कंडीशन होता है इसी को कहा जाता है उपसौर। और ये जो मैक्सिमम दूरी वाला जो कंडीशन होता है इसको क्या बोला जाता है, उपसौर, और इसको अपसौर। ठीक है, एक को उपसौर बोला जाता है और एक को क्या बोला जाता है, अपसौर बोला जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है कि बलन क्रिया यानी फोल्डिंग किसका परिणाम है। तो बलन क्रिया जो है वो क्या है, और जेनेटिक का परिणाम है, यानी निर्माणकारी बल का परिणाम है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। एक चीज याद रखिएगा, जो हिमालय पर्वत है उसकी भी उत्पत्ति यही बलन क्रिया से ही हुई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि इको साउंडिंग तकनीक का उपयोग किया जाता है, तो ये किया जाता है समुद्र की गहराई नापने के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इको ध्वनि भी क्या है, एक प्रकार का सोनार है जो पानी में ध्वनि के को संचारित करके पानी की गहराई को निर्धारित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यहाँ से एक चीज क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको कि सोनार का फुल फॉर्म क्या होता है। तो सोनार का फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty nine, El Nino क्या है? एल नीनो जो है वो पेरू के पश्चिमी तट पर प्रवाहित होने वाली उष्ण जलधारा है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, एल नीनो जो है वो क्या है, एक स्पेनिश शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है, लिटिल बॉय, लिटिल बॉय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number forty. Question number forty कह रहा है कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत बढ़ जाने पर निम्नलिखित में से क्या घटित नहीं होगा। तो समुद्र तट घटने की घटना नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा उतना ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा, और जब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगा तो जो हमारा आइस है, ग्लेशियर है, वो पिघलना स्टार्ट होगा, तो समुद्र तट कभी नहीं घटेगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty one. Question number forty one कह रहा है कि मुख्यतः निम्न गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। तो मुख्यतः कौन सा है? कार्बन डाइऑक्साइड है ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जनरली जो ग्लोबल वार्मिंग होता है वो जलवाष्प, carbon dioxide, nitrous oxide, methane chloro methane chlorofluorocarbon, ozone आदि जैसे ग्रीन हाउस गैसों के कारण होता है। ठीक है, लेकिन मेनली कौन जिम्मेवार होता है? कार्बन डाइऑक्साइड जिम्मेवार होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि ग्रीष्मकालीन मानसून से संबंधित वर्षण किस क्षेत्र में प्राप्त होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कोरोमंडल तट क्षेत्र में, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखिए एक्चुअली होता क्या है कि जब 15 सितंबर की हम लोग बात करते हैं तो 15 सितंबर को जब सूर्य जो होता है वो भूमध्य रेखा के पास होता है तो ग्रीष्मकालीन मानसून लौटता है और इसको क्या बोला जाता है? लौटता हुआ मानसून भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि सह्याद्री पर्वत स्थित है, तो ये कहाँ है? महाराष्ट्र में। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जनरली जो पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी है उसी को सह्याद्री पर्वत कहा जाता है। ठीक है, पश्चिमी घाट में स्थित राज्य के आप लोग नाम मुझे कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, पश्चिमी घाट में स्थित कौन कौन से राज्य हैं और पूर्वी घाट में स्थित कौन कौन से राज्य हैं, ये दोनों क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि पश्चिमी घाट में कौन कौन से राज्य स्थित हैं और पूर्वी घाट में कौन कौन से राज्य स्थित हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून का समय क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मध्य जून से लेके सितंबर तक। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। एक चीज याद रखिएगा कि मानसून से कि भारत में मानसून जो है वो सर्वप्रथम केरल राज्य में प्रवेश करता है। ठीक है, और सबसे लास्ट में कहाँ? पंजाब राज्य में। सबसे पहले केरल और सबसे लास्ट में पंजाब। और सबसे पहले जाएगा कहाँ से? पंजाब से जाएगा, और सबसे लास्ट में भी जाएगा कहाँ से? केरल से जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है? तो भारत का जो सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र है वो है लद्दाख। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अभी रिसेंटली हमारे गवर्नमेंट ने जम्मू और लद्दाख को दो अलग अलग यूनियन टेरिटरीज बना दिया है, मतलब संघ राज्य क्षेत्र बना दिया है, और इसके बाद कुल आठ संघ राज्य क्षेत्र और अट्ठाईस राज्य हो गए हैं। ठीक है, तो लद्दाख जो है वो सबसे बड़ा हो गया है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और जम्मू जो हो गया वो दूसरा हो गया है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश। लेकिन अगर जनसंख्या की दृष्टि से अगर हम बात करते हैं तो जनसंख्या की दृष्टि से जो दिल्ली है वो सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि कुचिपुड़ी किस प्रदेश का लोक नृत्य है? तो कुचिपुड़ी जो है वो क्या है? आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है, मतलब एक शास्त्रीय नृत्य है। तो ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा सी वो होगा हमारा सही आंसर। ठीक है, अगर हम बात तमिलनाडु की करते हैं तो तमिलनाडु से याद रखिएगा भारतनाट्यम, केरल की बात करते हैं तो केरल से याद रखिएगा कथकली, मोहिनीअट्टम, और अगर महाराष्ट्र की बात करते हैं तो महाराष्ट्र से याद रखिएगा तमाशा और लावनी। तो ये सभी इन सारे स्टेट के क्या हैं? लोक नृत्य या शास्त्रीय नृत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 है कि नागालैंड की राष्ट्रीय भाषा क्या है? तो नागालैंड की राष्ट्रीय मतलब राजकीय भाषा की बात कर रहा है ये, तो नागालैंड का जो राजकीय भाषा है वो क्या है? इंग्लिश है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि बिहू किस राज्य का लोकनृत्य है? तो बिहू जो है वो असम राज्य का लोकनृत्य है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि अमावस्या के अवसर पर जब धरती से देखने पर सूर्य और चांद एक ही संयोजन में दिखाई दे तो उस अमावस्या को क्या कहते हैं? तो उस अमावस्या को क्या कहेंगे? सूर्य ग्रहण कहेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम सूर्य ग्रहण की बात करते हैं तो सूर्य ग्रहण कब होता है? जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक सीध में हो जाएगा, ठीक है। और जनरली सूर्य ग्रहण जो होगा वो अमावस्या के दिन होगा और जो चंद्र ग्रहण होगा वो पूर्णिमा के दिन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि हमारे उपग्रह में मृदु जल की सर्वाधिक मात्रा है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भूमिगत जल, यानी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि गणतंत्र होता है। गणतंत्र क्या मतलब? वहां पे जो राजा होगा, मतलब राज्य होगा, वहां का जो अध्यक्ष होगा, हेड होगा, वो वंशानुगत रूप में नहीं होगा तो उसको गणतंत्र बोला जाएगा। तो भारत में तो नहीं है, तो भारत क्या है? एक गणतंत्र है, क्योंकि यहाँ का जो राष्ट्र अध्यक्ष मतलब राष्ट्रपति जो होते हैं हमारे, वो क्या होते हैं? निर्वाचित होते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक ऐसा राज्य जहाँ का अध्यक्ष वंशानुगत रूप में ना हो, ठीक है। एक चीज याद रखिएगा कि पूरे विश्व का एक प्राचीनतम गणतंत्र राज्य जो है वो कौन है? लिच्छवी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अनुच्छेद 24, यानी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। भारतीय संविधान के अगर हम भाग 3 की बात करते हैं तो उसमें 12 से 35 तक मौलिक अधिकारों का उल्लेख है, ठीक है। एक चीज अगर याद रखिए, अनुच्छेद 17 की बात करते हैं तो अनुच्छेद 17 क्या था? छुआछूत का अंत मतलब अस्पृश्यता का उन्मूलन का प्रावधान है। अनुच्छेद 23 की अगर बात करते हैं तो अनुच्छेद 23 में मानव के दुर्व्यापार और बालाश्रम का प्रतिबंध है। और अगर अनुच्छेद 19 की बात करते हैं तो इसमें छह तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख है, जिसको हम लोग कहते हैं बोलने की स्वतंत्रता, किसी भी जगह जाने की स्वतंत्रता, किसी भी स्थान में बसने की स्वतंत्रता, भारत के किसी भी कोने में बसने की स्वतंत्रता। तो ये सब छह तरह की स्वतंत्रता है अनुच्छेद 19 के तहत, ठीक है। देखिए, आपको पॉलिटी का अगर लेक्चर देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहां पॉलिटी का 4 या 5 लेक्चर पड़ा हुआ है, उस चारों पांचों में बहुत सारे क्वेश्चंस कवर कराए गए हैं, तो वो आप जाके वहां से देख सकते हैं। पॉलिटी का लेक्चर जो है उसमें वही क्वेश्चन का वो को स्थान दिया गया है जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, और उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया ताकि आपका एक क्वेश्चन से बहुत सारा क्वेश्चन कवर हो जाए। तो आप जाके उसे एक बार देखिएगा। आप उस अगर 5 वीडियो को देख लेते हैं तो आपका पॉलिटी ऑलमोस्ट पूरा कवर हो जाएगा, मतलब बहुत अच्छे ढंग से आप पॉलिटी पर कमांड आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय संकट की संकट की घोषणा, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा मंत्रिमंडल की सिफारिश पर कर सकता है। देखिए एक्चुअली है क्या कि जब राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर देता है तो 30 दिनों के अंदर संसद के दोनों सदनों के 2/3 बहुमत से स्वीकृति मिलना अनिवार्य होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 है कि पहले अविश्वास प्रस्ताव और दूसरे अविश्वास प्रस्ताव के बीच कितना अंतर होना चाहिए। तो पहले अविश्वास प्रस्ताव और दूसरे अविश्वास प्रस्ताव के बीच 6 महीने का अंतर होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। एक चीज याद रखिएगा कि अविश्वास प्रस्ताव जो होगा वो हमेशा लोकसभा में ही लाया जाएगा, लेकिन बजट सत्र के दौरान उसे लाया नहीं जा सकता है। और अविश्वास प्रस्ताव जो होगा उसको लाने के लिए न्यूनतम पचास लोकसभा सांसदों का समर्थन अनिवार्य है। ठीक है, चलिए मैं बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपको वीडियो ये पसंद आ रहा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लग रहा है। और साथ ही साथ आप लोग का बहुत सारे लोगों का क्यूरीज था कि मैथ और रीजनिंग का क्वेश्चन कराइए, तो देखिए मैथ्स और रीजनिंग का क्वेश्चन मैं पाँच पाँच सेट करके करा दूंगा, मतलब एक वीडियो ले आऊँगा उसमें मैं एक से पाँच तक के सारे प्लेटफॉर्म के सेट के जितने भी मैथ्स और रीजनिंग के क्वेश्चन है वो करवा दिए जाएंगे। फिर दूसरे वीडियो में पाँच से दस करा दिए जाएंगे, तो वो आपको रिसेंटली एक से दो दिनों के अंदर में आपको वो वीडियो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप पे जो नंबर है उन पे अपना मार्क्स स्कोर मैसेज कर रहे हैं कि इतना मार्क्स मेरा आज ऑब्टेंड हुआ आज के सेट में, तो आप उस पर मैसेज ना करके आप पब्लिकली कमेंट करके मुझे बताइए कि आप लोगों का मार्क्स कितना आया। आपका जितना भी मार्क्स आ रहा है आप कमेंट कीजिए, कम भी मार्क्स आ रहा है कोई बात नहीं, आप जितना कम आपका मार्क्स आ रहा है उतना आप खुद को इम्प्रूव कीजिए कि अब मुझे अगले टेस्ट में आप ज़्यादा मार्क्स स्कोर करके ला सकते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि भारत में आधिकारिक लोकतंत्र निम्न में से कौन सुनिश्चित करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंचायती राज सुनिश्चित करता है। ठीक है, पंचायती राज की अगर हम बात करते हैं तो पंचायती राज का स्थापना का प्रावधान कहाँ है, अनुच्छेद 40 के अंतर्गत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। 56 कह रहा है कि राज्य लोक सेवा आयोग के किसी भी सदस्य को अयोग्यता के आधार पर, देखिए क्वेश्चन सही से पढ़िएगा, राज्य लोक सेवा आयोग के किसी भी सदस्य के अयोग्यता के आधार पर आवश्यक जांच के पश्चात निम्न में से कौन हटा सकता है, तो राष्ट्रपति हटा सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और राज्य लोक सेवा आयोग का कार्यकाल कितना होगा, छह वर्ष या फिर बासठ वर्ष की आयु। ठीक है, और राज्य लोक सेवा आयोग का गठन किसने, अनुच्छेद 315 के आधार पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि पंचायती राज किस विचारधारा पर आधारित है, तो पंचायती राज लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के विचारधारा पर आधारित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण मतलब क्या कि उसमें क्या होना चाहिए, लोकतंत्र का विकेंद्रीकरण मतलब बंटवारा होना चाहिए। ठीक है, देखिए अगर हम बात करते हैं कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 के तहत, तो अनुच्छेद 40 जिसमें पंचायती राज का प्रावधान है, ठीक है, तो इसमें यह निर्देश दिया गया है कि राज्य ग्राम सभा का गठन करें और उसे शक्ति और अधिकार प्राप्त करें, मतलब शक्तियों का विकेंद्रीकरण, मतलब लोगों को, सब लोगों को शक्ति मिले, जरूरी नहीं है कि एक एक हाथ में पावर हो। ठीक है, साथ ही साथ एक चीज याद रखिएगा कि पंचायती राज को तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे तिरानवे के द्वारा संवैधानिक मान्यता दिया गया था, और कौन से अनुसूची में, अनुसूची ग्यारह में है ये। ठीक है, और ये क्लियर है पंचायती राज से। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि किस संशोधन विधेयक द्वारा भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। अगर हम बात करते हैं मूल कर्तव्यों की, तो मूल कर्तव्य किसमें, भाग चार के क में, ठीक है। और अनुच्छेद इक्यावन के क के तहत दस मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था। लेकिन अभी कितने मौलिक कर्तव्य, ग्यारह। और एक जो संविधान संशोधन कौन सा, छियालीसवां संविधान संशोधन 2002 में जोड़ा गया था ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को। और मौलिक कर्तव्य लिया कहाँ से गया है, रसिया के संविधान से लिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि छाया मंत्रिमंडल की रीति कहाँ शुरू हुई थी। तो छाया मंत्रिमंडल की रीति ब्रिटेन में शुरू हुई है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। छाया मंत्रिमंडल का गठन जो होता है वो शासक मंत्रिमंडल को संतुलित करने और अपने सदस्यों को भविष्य में मंत्रिमंडल के लिए तैयार करने के उद्देश्य से विरोधी दल द्वारा किया जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार की न्याय की व्यवस्था है। तो ये तीन प्रकार की न्याय की व्यवस्था है, जनरली सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की व्यवस्था की गई है। क्वेश्चन नंबर 61 है कि जब भारत के उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति के स्थापन में रूप में कार्य करना हो, मतलब भारत के उपराष्ट्रपति होंगे जो राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे, ठीक है, तो उन्हें कितना वेतन प्राप्त होगा, तो उन्हें राष्ट्रपति के बराबर ही वेतन प्राप्त होगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए यहां से आप दो तीन चीज याद रखिए, एक याद रखिए अनुच्छेद तिरसठ, एक चौसठ और एक पैंसठ, ठीक है। अनुच्छेद तिरसठ क्या है ये समझ लीजिए। अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान है। अनुच्छेद चौसठ क्या है? अनुच्छेद चौसठ है कि उपराष्ट्रपति जो होगा वो राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करेगा। और अनुच्छेद पैंसठ क्या है? अनुच्छेद पैंसठ क्या है कि उपराष्ट्रपति जो होगा वो राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है। तो ये तिरसठ, चौसठ, पैंसठ तीनों याद रखिए, कंफ्यूज नहीं होइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि एनाटॉमी विज्ञान की एक शाखा है जिसमें क्या अध्ययन किया जाता है। तो एनाटॉमी में क्या जानवरों और पौधों की संरचना का अध्ययन किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं पशुओं के व्यवहार की, तो पशुओं के व्यवहार का अध्ययन को कहा जाता है इथनोलॉजी, ठीक है, यानी आचार विज्ञान कहा जाता है। और इसमें अगर कोशिकाओं के अध्ययन की बात करते हैं तो इसको साइटोलॉजी कहा जाता है और ऊतकों का अध्ययन को कहा जाता है हिस्टोलॉजी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि द इनहेरिटेंस ऑफ लॉयंस की लेखिका का नाम क्या है। द इनहेरिटेंस ऑफ लॉयंस की लेखिका का नाम है किरण देसाई, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अरुंधति राव से याद रखिएगा, इनकी एक बहुत फेमस पुस्तक है the God of small things.
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 64। Question number 64 कह रहा है बाराबती स्टेडियम कहाँ है? तो बाराबती स्टेडियम कटक में है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65। 65 कह रहा है कि पीतल में कौन सी धातुएं होती है? तो पीतल में तांबा और जस्ता होता है, 70% तांबा होता है और 30% जस्ता होता है। तो तांबा और जस्ता यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, कोरोना वायरस 2019 का पहला केस कहाँ आया? तो ये वुहान चाइना में आया, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कोरोना वायरस को ऑफिशियल नाम दिया गया है, मतलब उसका कोविड उन्नीस नाइनटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है कि कोरोना वायरस का सीधा प्रभाव मानव शरीर में स्वतंत्र श्वसन तंत्र पर पड़ता है। ठीक है, तो कौन से तंत्र पर पड़ता है? तो यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि श्वसन तंत्र पर पड़ता है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को मनाया जाता है। और याद रखिएगा आजकल दिवस से ज़्यादा उसका थीम पूछा जाता है एग्जाम में, तो सारे दिवस का थीम आप लोग याद करके रखिएगा। तो जो विश्व पर्यावरण दिवस 2020 था उसका थीम था जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी। ठीक है, 22 अप्रैल की बात करते हैं तो 22 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व पृथ्वी दिवस, 23 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस और 23 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय किसान दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69। 69 कह रहा है कि निम्न में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो कर्क रेखा यानी 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश को ही कर्क रेखा बोला जाता है। कर्क रेखा 8 राज्यों से गुजरती है। वो 8 राज्य कौन है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी मेघालय। मेघालय से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70। कह रहा है बनरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये किसमें? कर्नाटक में। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, गुरुमुखी लिपि का आरंभ किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा गुरु अंगद देव यानी ऑप्शन नंबर बी। और गुरु अंगद देव कौन गुरु थे? ये सिखों के द्वितीय गुरु थे। और इनके से एक चीज याद रखिएगा कि इनका जो प्रारंभिक नाम था वो लहाना था। ठीक है, ठीक है, गुरु नानक की बात करते हैं तो ये सिखों के प्रथम गुरु थे। गुरु अमरदास की बात करते हैं तो ये सिखों के तीसरे गुरु थे। और गुरु अर्जुन देव की अगर हम बात करते हैं तो गुरु अर्जुन देव सिखों के पांचवें नंबर वाले गुरु थे। टोटल 10 गुरु हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 72, राष्ट्रीय आय का एक अन्य नाम क्या है? तो राष्ट्रीय आय का एक अन्य नाम है बाजार कीमत पर एनएनपी यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखिए यदि बाजार मूल्य पर सकल राष्ट्रीय उत्पादन में मूल ह्रास को घटा दिया जाए तो शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होता है। राष्ट्रीय आय से क्या चीज याद रखिएगा कि राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? सीएसओ यानी सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा किया जाता है। और सर्वप्रथम कब किया गया था? 1868 ईस्वी में दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 73। Question number 73 कह रहा है कि मांग प्रेरित मुद्रास्फीति सिद्धांत तब उत्पन्न होती है जब, कब, जब मुद्रास्फीति में आवश्यकता से अधिक वृद्धि होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक आपने पढ़े होंगे केन्ज के सिद्धांत। ठीक है, केन्ज का सिद्धांत क्या कहता था? केन्ज एक इकोनॉमिस्ट थे, उनका सिद्धांत ये कहता था कि जब कुल मांग कुल आपूर्ति से अधिक हो जाता है तो मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति जो होता है वो क्या होता है, बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। 74 कह रहा है नाबार्ड किसका नाम है? नाबार्ड का मतलब क्या है? नाबार्ड का फुल फॉर्म है नेशनल, मतलब हिंदी में अगर बोले तो है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1982 में हुआ था। और किसके सिफारिश पर? शिव रमन समिति के सिफारिश पर। और नाबार्ड के अभी वर्तमान अध्यक्ष की बात करते हैं तो इनका नाम क्या है? गोविंदा राजुलू चिंताला। ठीक है, तो ये नाबार्ड है क्या? एक गैर बैंकिंग वित्तीय संस्था है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। 75 कह रहा है कि भारत में कागजी नोट को जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? तो ये भारतीय रिजर्व बैंक के पास है, यानी आरबीआई के पास है। ठीक है, आरबीआई से एक चीज याद रखिएगा, आरबीआई को क्या कहा जाता है? बैंकों का बैंक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार का कर नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा भू राजस्व कर, क्योंकि भू राजस्व कर जो होता है वो राज्य सरकार के द्वारा लिया जाता है, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा लिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहे हैं बाजार किसे कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जहां दो से अधिक व्यक्तियों के बीच क्रय विक्रय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है बीके चतुर्वेदी कमेटी ने निम्नलिखित में से किससे संबंधित कार्य किया था? तो बीके चतुर्वेदी जो कमेटी आया था वो जनरली तेल क्षेत्र में कीमत सुधार से संबंधित कार्य के लिए आया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है कि भारत में हरित क्रांति का एक और नाम क्या था? तो भारत में हरित क्रांति का एक और नाम था बीज उर्वरक और सिंचाई क्रांति, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी कब? उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी। और हरित क्रांति के जनक कौन है? नॉर्मन बोरलॉग। अब भारत की अगर बात करते हैं तो भारत में कौन थे? एम एस स्वामीनाथन। ठीक है, चलिए तो ये था आज का हमारा 80 क्वेश्चन। और इसके बाद जो 20 क्वेश्चन है वो मैथ्स और रीजनिंग का है। तो मैं आप लोगों को मैथ्स और रीजनिंग के लिए बताया ही कि मैं चार वीडियो, देखिए प्लेटफॉर्म के वॉल्यूम 2 में टोटल 20 सेट्स हैं, तो मैं चार वीडियो मैथ्स और रीजनिंग का लेके आऊँगा। एक वीडियो में 1 से 5 तक, दूसरे में 5 से 10 एंड सो ऑन। मैं चार वीडियो में आप लोगों को पूरा मैथ्स रीजनिंग कवर करा दूंगा। वो जल्दी आप लोगों को 2 से 3 दिन में आप लोगों को वो वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, तो आप लोगों को ये वीडियो हमारा कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ अगर आप लोगों को लगता है कि हमारे वीडियो से, हमारे इतने मेहनत करने से आप लोगों को कुछ सीखने के लिए मिलता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर अभी आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.